बचे माजा मौका પછી श्री राम, माता सीता, लक्ष्मण।
कहना है कि ये जो सोराख होता है, सुरंग होते हैं, इनमें शेर, बबर शेर भी रहते। पहाड़ों के बीच जाने का रास्ता है। और जय माता की माता दर्शन दिए। जी गाइस नमस्कार, जय श्री राम। उम्मीद की आशा यही है कि आप खुश होंगे। Welcome करता हूं मेरे एक न्यू व्लॉग के साथ। पहला व्लॉग था मेरा पार्ट वन, ये दूसरा व्लॉग है मेरा पार्ट टू। तो आइए पार्ट टू के अंदर मैं आपको तीर्थ यात्रा पे करवाता हूँ तीर्थ यात्रा, और इसको चौरासी लाख जूनी भी बोलते हैं और चौरासी का फेरा भी बोलते हैं। जी हाँ, ये हमारे हिंदू में ये चौरासी जूनी ये बड़ा वैल्यू रखती है।
काकू राम राम,
और जो pakistan के अंदर टूर में आपको करवाने जा रहा हूँ, ये बड़ी pakistan के अंदर बड़ा तीर्थ है, यानी कि बड़ा हज है ये।
जय हो जय हो जय हो जय हो जय हिंगलाज माता की।
तो आइए पार्ट वन को आपको मैंने पहले से दिखा चुका हूँ और पार्ट टू आपको मैं अभी यहाँ से शुरू कर रहा हूँ। पार्ट वन मैंने यहाँ ख़त्म किया था, अभी चलते हैं शिबरी बाई की मंदिर पे, और जहाँ राम चौदह साल वनवास आए थे तो शिबरी बाई की आस्थान पे आए थे। तो यहाँ चौदह साल के वनवास में इस पहाड़ों में यहाँ आए थे और राम के जो शिबरी भक्तानी ने जिस बाग से तोड़कर बेर खिलाए थे वो बाग अभी तक मौजूद है यहाँ। और आपको भी बाग का मैं दर्शन करूंगा और खुद भी करूंगा। अगर बेर लगे होंगे तो ये सब लोग की आशा है कि हम जाके बेर खाएंगे शिबरी की बाग के, और मेरी भी तमन्ना यही है कि हम खाएंगे। तो आइए व्लॉग शुरू करते
जय माता की, जय माता की, जय माता। आप भाई अरे जय माता दी।
जय हो जय हो माता की जय हो।
इस, इस भाई को तो जानते होंगे क्योंकि दो तीन व्लॉगों के साथ साथ रहा है। क्या नाम है? दिलीप कुमार।
दिलीप कुमार।
दिलीप कुमार। और ये भाई रमेश कुमार।
ये रमेश कुमार।
और भाई टोपी भाई तारिया कुमार।
राजा कुमार। राजा राजा
राजा। अच्छा अच्छा भाई, राजा नाम तो खूबसूरत है लेकिन तारिया नहीं बोल यार।
असल नाम राहुल है
हाँ ना। काका राम राम।
तो गाइस मैं भी गंगा स्नान कर लूँ और सब लोग यहाँ से स्नान करके पवित्र के यहाँ से निकलते हैं, तो मैं भी मैं भी गंगा स्नान कर लूँ।
राम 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 राम। महादेव हर हर महादेव, हर हर महादेव। भाई आना तीर्थ मुँह कराऊंगा हमारा एक सौ आठ है भाई, एक सौ आठ।
हाँ गिनती करो बाबा, जल्दी करो जल्दी करो। खमीज उतार पड़ो, खमीज उतार पड़ो, खमीज उतार। अरे खमीज। अरे काय नहीं वीडियो बनो वीडियो बनो। ओ अम्मा देखो अम्मा देखो अम्मा देखो अम्मा देखो।
जय हो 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 जय शिव सदा शिव। और गाइस ये देख रहे हैं सब चौरासी धाम पे जा रहे हैं ऊपर, तो थोड़ी चलने की तो मुसीबत तो है, लेकिन सामना तो करना ही पड़ेगा। हेलो भाई, ये देख सब तीर्थ यात्रा में जा रहे हैं। तो नाम भरे वीर है यीशु नाम की तुम्हारी है न्याल दयाल, और दयाल भाई रिकॉर्डिंग कर रहा है, देखो ये थोड़ा बाबा सब साथ साथ चलो, सब साथ साथ।
तो गाइस ये ये सफ़र बड़ा दिल को हिलाने वाला है और कुछ खौफनाक भी है।
जय हो जय हो। भाई एक रास्ता यहाँ से भी निकलता है, एक रास्ता यहाँ से भी आते हैं लोग, और सारे लोग यहाँ से आते हैं, कुछ लोग जो होते हैं वो यहाँ से आते हैं। हाँ भाई ये जय हो भाई, ये देख सकते हो भाई, यहाँ नहीं लेट है ना कुछ है। और मेरी पावर बैंक भी लो हो चुकी थी, तो मैंने यहाँ से कुछ जनरेटर पे तो है। भाई कुछ लोगों का कहना है कि ये जो सोराख होता है, सुरंग होते हैं, इनमें शेर बबर शेर भी रहते हैं, लेकिन इन दोनों में होते तो है, लेकिन इस पहाड़ों के बीचों में होते हैं।
दोस्तों यहाँ मैंने कदम कदम पे खूबसूरत जानवर देखे हैं मैंने।
करवाया था। और ये देखो भाई, पहाड़ों के बीच जाने का रास्ता है। और ये
भाई माता का दर्शन अपन करते हैं। ओ my God, ये देखो, ये फिर से माता जी ने दर्शन दिया है एक शेर के रूप में। ये शेर चौबीस घंटे यहाँ घूमता रहता है, लेकिन हरगिज किसी को नुकसान नहीं देता है। और ये नजर भी हर किसी को नजर नहीं आता है, किस किस को नजर आता है भाई ये। और माता जी रानी भी किस किस को दर्शन करवाती है।
बाबू राम हरी
और ये देखो दूर दूर तक लोग फैले हुए हैं, लेकिन यहाँ शेर भी रहते हैं, लेकिन किसी को किसी का नुकसान नहीं हुआ है भाई। देखो कितने दूर दूर तक है।
और सार गिरधारी भाई और संजय भाई दोनों मिल गए। भाई क्या हाल है?
खैरियत है सर।
हाँ, और ये भी चौरासी जूनी कटने आए,
जी जी
चौरासी धाम पे आए हैं।
बिल्कुल चौरासी धाम पे आए हैं। नारायण भाई का thank you.
से राम से
शिवरी मानी बागे दामू पे आवे शिवरी मातो झूला झूला के पुत्र आपे अने।
हाँ।
दोस्तों लोगों को चलने में ही आपको पता पड़ गया होगा कि कितना कठिन रास्ता है ये। और ये लोग यहाँ पत्थर ढूंढ रहे हैं और ये पत्थर कोई कीमती पत्थर होता है और कोई कीमती पत्थर जो उसको समझता है वो उसको इतना कीमती पत्थर मिल जाता है कि अपनी तकदीर को पलट जाता है भाई। हाँ, तकदीर को पलट के रख देता है, इतना कीमती ये पत्थर होता है। लेकिन जो समझे, मैं तो समझ नहीं पा रहा हूँ। पत्थर तो मेरे पास बहुत सारे मिले हैं। और ये देखो सीधा रास्ता नहीं है दोस्तों, यहाँ पत्थरों के ऊपर चलना पड़ता है। और आपको ये वो जूम करके थोड़ा सा मैं दिखाऊं, वो ये लोग, जी हाँ ये लोग जा रहे हैं ना, इस तरह से अपन को भी चलना पड़ेगा, यानी कि मैं।
कुछ लोग कहते हैं कि यहाँ राम जो चौदह साल वनवास करके आए थे तो यहाँ भी आए थे इस नगरी में।
हाँ हाँ, बाई शिवरी के आस्थान, हाँ बाई के आस्थान में आया था श्री रामचंद्र, शिवरी के आस्थान में।
अच्छा, बाई के स्थान में आया था सिर्फ।
हाँ।
तो दोस्तों फाइनली अपन शिबरी बाई की भक्तानी की बाग में पहुंच गए हैं। ये जो बेर लगे हुए हैं और ये जो बेरियां हैं ये शिबरी बाई की भक्तानी की है। जी हाँ, राम ने जो बेर खाए थे वो इसी बाग के खाए थे। और जो लोग ये देखो, कुछ लोग यहाँ पत्ते तोड़ के खा रहे हैं इसके। हाँ, कुछ लोग इसके पत्ते तोड़ के खा रहे हैं। हाँ ये देखो, तो ये गाइस ये सामने जो देख रही है ये इसका आस्थान है, इसका मंदिर है। तो दोस्तों फाइनली अपन पहुंच गए हैं और शिबरी बाई का और राम का दर्शन करने के लिए। तो आइए उनके दर्शन करते हैं अपन।
पंहिंजो ज़ोर नथो हले।
और गाइस यहाँ से मैं इसकी हिस्ट्री लेने की कोशिश करूंगा, इनकी जो पुजारी इनके भक्त है उनसे कुछ पूछूंगा, हिस्ट्री लूंगा मैं।
ही माता जे नाले जी भूमि कई असां ऐं सलाम कोट खां टे महीने जी वीह तारीख़ निकितो आहियां पियातो।
आइए तो उनसे हिस्ट्री भी पूछेंगे।
नालो मुंहिंजो आहे गवन भगत, असां पियातो आयो आहियां। पंजवीह ॾींहुं पंजवीह रातनि में हिते पहुतो आहियां ऐं कल्ह खां पोइ हिते माता जी हाज़िरी में हाज़िर आहियां। बाबा जेको मुंहिंजो हाल आहे से माता संदो आहे, पोइ जेको माता ॼाणे।
धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद। अच्छा, तव्हां जे पंध आया त तव्हांखे रस्ते में कोई दिक़त कोन थी?
न न न
हाँ, कोई टेंशन कोन थी?
न न का
तव्हांजो राशन पाणी केरु खाराईंदो, तव्हां पाण या ॿिए केरु?
माता खाराईंदो, माता खाराईंदो।
माता खाराईंदी हुई। धन्यवाद धन्यवाद।
ए माता शिवरी जो है ए जात री भीलण है, असल का वटे इंडिया री है। इंडिया में ये गुरु मतंग ऋषि रहतो, पछे उहे उरे शरण थी आपरे गुरु साहब ना कही थी, हे प्रभु मैंने भगवान से मिलना है। तो गुरु साहब कही दे इहा तना जानो पासे माता hinglaj balochistan पहाड़ा में उते तना तप करनो पासे। चौदह हजार साल आए तो तप करी थी। इत बीजा साधु संत था, भिट शाह आए तो इते माता खोड़ली, माता शेरा वाली ऐं माता शिवरी जेको थी इते जबला में बेर पोखे राम रा बेसरी सची सदा सां सची सची सिक सां त राम आसे मांझे झोपड़ी में मांझा बेर खासे पछे मांझा या मोकश। पछे श्री राम माता सीता लक्ष्मणा प्रभु हनुमान सजा हाजिर थिया। तो विच में राम लथो, बीजा बाबा जेके वेठा था उहा बाबा कहता प्रभु शिवरी री कुटिया निंदकी है, असांजी कुटिया वॾी है ऐं महिरबानी करे असां तव्हांजा सचा साधु आहियूं। तॾहिं राम कयो मेरा भगत वो है जिसकी मुझ पे श्रद्धा है, उसकी कुटिया छोटी नहीं है, उसकी कुटिया बड़ी है। एक करे वहाँ साधुआ ना छॾे तो माता शिवरी ठाहियो। माता शिवरी गई बेर पटे आई, बेर पटे में चखती आई, जेको खटा खटा था वो फिगाती आई, जेको मीठा मीठा था खाए ऊपर करे वो राम ना देती आई, वो राम खातो आयो। जॾहिं पछाड़ो राम कहता माता मेखा वर मंगे, कहते मुन्ना कुझु के कुझु कोन थो खपे। चई माता तोखे वर ॾियणो पवंदो। तॾहिं माता चयो मूंखे वर इहो आहे मुंहिंजे हकोले जन्म में ऐं मुंहिंजे पेटा अवतार वठी। पोइ वञी उते पेटा अवतार वरितो, वरी श्री कृष्ण भगवान हुनजे पेटा वञी जन्म वरितो।
जी हाँ गाइस, ये आपने दर्शन किया शिबरी बाई भगतानी का मन, मंदिर का और उनकी राम की बाग का, और जहाँ बेर खाए थे उनकी जगह का, उसका व्लॉग मैंने आपको दर्शन करवाया। अब अपन चलते हैं नीलकुंड पे। नीलकुंड पे यहाँ गंगा बहती है, वहाँ स्नान करेंगे और पुराने कपड़े वहाँ रखेंगे और नए कपड़े वहाँ पहनेंगे। आइए तो देखते हैं वो व्लॉग। जी हाँ गाइस, ये ये अनिल कुल है। ये पानी कुदरती पानी है, ये अमरवेले पहाड़ में से पानी आ रहा है, ये उनका पानी है। ये इधर गंगा स्नान करने का मकसद ये है कि यहाँ स्नान करके पवित्र हो जाते हैं। और ये लोग बोतलें भर रहे हैं, ये अमरवेल है। अमरवेल का एक कतरा बूंद का भी बोतल के अंदर जब गिरता है तो ये धनवान कहलाता है, अपने आप को माना बड़ा भाग्यशाली कहलाता है। तो दोस्तों इसमें कतरे बहुत सारे गिरते हैं, आपने गौर करूंगा जो टपक रहा है ये अभी तक टपक रहा है। और कुछ लोगों का यहाँ ये कहना है कि यहाँ हनुमान जी भी आए थे या पहाड़ लेने। जी हाँ, ये वही जगह है।
तो दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा, ये यात्रा बहुत अच्छी लगी होगी। मैंने कठिन से कठिन सफ़र करके आपके लिए ये व्लॉग बनाया है और एक सब्सक्राइब एक लाइक मेरा बनता ही है। अगर हमारे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर देना ताकि हमारी आने वाली वीडियो आपसे कोई देखे बगैर रह ना जाए। अगला व्लॉग होगा माता जी hinglaj का मंदिर का। धन्यवाद, फिर मिलेंगे खूबसूरत।